सीरिया में फिर पड़ी विनाश के देवता की नज़र, फिर से शुरू हो गया महासंग्राम। करीब पाँच लाख लोगों की मौत और अड़सठ लाख लोग बेघर, फिर विद्रोहियों ने भरी हुंकार। रूस और ईरान हैं अपने में ही परेशान, अमेरिका ने बनाया फायदा उठाने का प्लान। चौदह साल पहले सुलगी चिंगारी फिर से आग का गोला बन गई है। एक बार फिर से सीरिया में सरकार और विद्रोहियों के बीच जंग छिड़ गई है। विद्रोहियों ने दो शहरों पर कब्जा जमा लिया है। इनमें देश का दूसरा सबसे बड़ा शहर Aleppo भी शामिल है। विद्रोहियों ने शहर से सेना को खदेड़ दिया है। सीरियाई राष्ट्रपति असद ने विद्रोहियों के हमले के लिए अमेरिका व अन्य पश्चिमी देशों को दोषी ठहराया है। अब तक इस संघर्ष में करीब पाँच लाख लोग मारे जा चुके हैं, जबकि अड़सठ लाख से ज़्यादा लोग विस्थापित हो चुके हैं। इस विद्रोह ने दुनिया को एक बार फिर से याद दिला दिया है कि सीरिया में चौदह साल पहले शुरू हुआ गृह युद्ध अभी खत्म नहीं हुआ है। तो चलिए आपको इस वीडियो में विस्तार से बताता हूं इस युद्ध के बारे में हर एक चीज। साल 2011 में लोकतंत्र के लिए सीरिया में तत्कालीन तानाशाह राष्ट्रपति बशर अल असद को सत्ता से हटाने के लिए प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन उस आंदोलन को असद सरकार ने सेना की मदद से कुचल दिया। इसके बाद एक सशस्त्र विद्रोह शुरू हुआ, जिसमें पहले छोटे-छोटे उग्रवादी और सीरियाई सेना से कुछ विद्रोही थे। ये सारी ताकतें बिखरी हुई थी और उनकी विचारधारा भी अलग-अलग थी, लेकिन सभी के एक ही लक्ष्य था, असद सरकार का तख्ता पलट। इनके अलग-अलग हिस्सों को विदेशी ताकतों का पूरा समर्थन था, जिसमें तुर्की, सऊदी अरब, यूएई और यहां तक कि अमेरिका भी इसमें शामिल था। दूसरी तरफ असद सरकार को रूस, ईरान से समर्थन मिला था। जमीन पर ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड और लेबनानी प्रॉक्सी Hezbollah ने विद्रोहियों से लड़ने में असद सरकार का साथ दिया, तो दूसरी तरफ रूसी हवाई विमानों ने भी पूरी मदद की थी। साल 2020 में रूस और तुर्की ने युद्ध विराम पर सहमति जताई और एक सुरक्षा कॉरिडोर बनाने पर भी सहमत जताई, जिससे आतंकवाद को दूर रखा जा सके। तब से अब तक कोई बड़ी घटना नहीं हुई है, लेकिन सीरिया की असद सरकार भी अपने सारे इलाके वापस हासिल नहीं कर सकी। लेकिन पिछले हफ्ते अचानक हालात बदल गए। इस बार के हालात थोड़े अलग हैं। इस बार विद्रोहियों ने Aleppo से हमले की शुरुआत की। वो एकजुट होकर मिलिट्री ऑपरेशन कमांड के नए गठबंधन के रूप में सामने आए हैं और तेजी से पहले Aleppo के बाहरी गांवों पर कब्जा किया और अब फिर पूरे शहर पर उनका कब्जा हो गया है। इसके एक हफ्ते बाद विद्रोहियों ने Aleppo से डेढ़ सौ किलोमीटर दक्षिण में हमा शहर पर भी कब्जा जमा लिया है। विद्रोही अब सीरिया सेना को और दक्षिण स्थित होमोस शहर तक धकेलना चाहते हैं। चलिए अब जान लीजिए नए गठबंधन को लीड कौन कर रहा है। इसका नेता कोई और नहीं बल्कि बयालीस वर्षीय असद हुसैन अल शरा है, जिसे अबू मोहम्मद अल गोलानी के नाम से जाना जाता है। गोलानी का जन्म सीरिया में ही हुआ था। उन्नीस के युद्ध के बाद जब Israel ने गोलान हाइट्स पर नियंत्रण हुआ तो उसका परिवार वहां से चला गया। गोलानी को 2006 में हजारों अन्य विद्रोहियों के साथ हिरासत में लिया गया। इसके बाद उसे पांच साल तक अमेरिका की और इराकी जेलों में रखा गया। अबू मोहम्मद अद गोलानी को 2011 में रिहा किया गया और इसके बाद यह अलकायदा का नेतृत्व करने के लिए सीरिया लौट आया। इस वक्त सीरिया के हालात थोड़े डगमगाए हुए हैं, लग रहा है तख्ता पलट हो जाएगा, लेकिन फिर भी उन्हें पूरा समर्थन है। दोनों गुटों को बड़ी बड़ी ताकतें समर्थन दे रही हैं। फिलहाल आप कैसे देखते हैं इस खबर को कमेंट बॉक्स में बताना और पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।